समाजवादी छात्र सभा के पदाधिकारियों ने समाजवादी छात्र सभा के पूर्व प्रदेश सचिव नोमान अली वारसी के नेतृत्व में लोक सेवा आयोग के नाम संबोधित ज्ञापन जिलाधिकारी के गैर मौजूदगी में एडीएम न्यायिक को सौंपा। इस दौरान उन्होंने कहा कि विभिन्न पालियों में प्रश्न पत्रों में प्रश्नों की कठिनाई स्तर में अंतर होता है, जिसे नॉर्मलाइजेशन से संतुलित नहीं किया जा सकता। इससे विद्यार्थियों के अंक प्रभावित हो सकते हैं। नॉर्मलाइजेशन लागू होने से परीक्षा परिणाम में असमानता की संभावना बढ़ जाएगी, जिससे योग्य उम्मीदवारों के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। पूर्व में भी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को लेकर विवाद उत्पन्न हुए हैं। यह कई परीक्षाओं में असमानता और विवाद का कारण बनता है। कहा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में स्केलिंग प्रक्रिया भ्रष्टाचार का कारण रही है, जिससे विधिक विवाद भी हुए हैं। कुछ मामलों में सीबीआई जाँच अभी भी चल रही है। परीक्षा परिणाम में विसंगति से विधिक विवाद उत्पन्न होने की संभावना है, जिससे परीक्षा प्रक्रिया में अनावश्यक विलंब हो सकता है और विद्यार्थियों का भविष्य प्रभावित हो सकता है। समाजवादी छात्र सभा ने मांग करते हुए कहा कि इन कारणों को ध्यान में रखते हुए आयोग परीक्षा प्रक्रिया को पूर्व की भांति एक ही दिन में आयोजित करे ताकि विद्यार्थियों को निष्पक्ष और पारदर्शी परिणाम प्राप्त हो सके। प्रदर्शन एवं ज्ञापन में समाजवादी छात्र के पूर्व प्रदेश सचिव एवं पूर्व जिलाध्यक्ष नोमान अली वारसी के साथ बड़ी संख्या में कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
अखिलेश यादव जिंदाबाद। समाजवादी पार्टी जिंदाबाद। अखिलेश यादव जिंदाबाद। समाजवादी पार्टी जिंदाबाद। समाजवादी पार्टी जिंदाबाद। अखिलेश यादव जिंदाबाद।